नमस्कार किसान भाइयों, मैं Ravindra Patidar Somnath crop care private limited से आप सभी किसान भाइयों का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आज हम गांव गाजनोद के हमारे किसान मित्र अनिल जी पाटीदार के खेत पे प्याज का प्लॉट है और आज इनका प्लॉट विजिट कर रहे हैं। आप इन्होंने करीब पंद्रह दिन पहले सोमनाथ क्रॉप केयर का किसान सोमनाथ किसान समृद्धि किट अपने प्याज की फसल में डाला था और इसके पहले भी इन्होंने लहसुन में डाला था, जिसके बाद इन्हें अच्छे परिणाम मिले तो इन्होंने अपने प्याज में भी उपयोग किया है। अब आज इनके प्याज 40 दिन के हो चुके हैं और हम इनके प्याज देखते हैं, इसकी क्वालिटी देखते हैं और इनसे ही पूछेंगे कि इन्हें कितने अच्छे रिजल्ट मिले। अब पहले तो आप इनके प्याज देखिए, ये 40 दिन के प्याज की साइज़ है। आप देख सकते हैं चालीस दिन के प्याज की साइज़ कितनी अच्छी हो गई है और इसमें जड़ों का फुटाव अभी भी चालू है और काफ़ी अच्छे जड़ें हो रही है इसमें और इसमें अभी कोई बीमारी भी नहीं है। अब प्याज देखिए आप, प्याज का कंद साइज बनने लग गई है। देख सकते हैं आप प्याज की साइज क्या साइज हो गई है, चालीस दिन के प्याज की साइज है। और इसकी जड़ें देखिए आप, काफ़ी अच्छी जड़ें हो रही हैं और प्याज की साइज और इसमें देखिए फुटाव भी चालू है, नया फुटाव आने लग गया है। देखिए आप प्याज बहुत अच्छा प्याज हो रहा है इनका, चालीस दिन का प्याज है। और अनिल जी पाटीदार बताएंगे हमें कि इन्हें कैसे रिजल्ट मिले। बताइए अनिल जी, आपको कैसे रिजल्ट मिले?
मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं समृद्धि किट से,
सोमनाथ किसान समृद्धि किट से।
सोमनाथ किसान समृद्धि किट से।
अच्छा।
इससे इसकी जड़ है बहुत फुटावदार चल रही है, उसका कंद बहुत शानदार बना है, हरापन और फुटाव बहुत अच्छा चल रहा है।
हम्म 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 अच्छा
इसलिए सभी किसान भाइयों को कहूँगा कि समृद्धि किट का प्रयोग हर प्याज, लहसुन, हर फसल में करें।
अच्छा। और आप ये क्रॉप देखिए, इनकी क्रॉप कैसी हो रही है, इनकी क्रॉप काफ़ी अच्छी क्रॉप है और 40 दिन के प्याज की बहुत अच्छी हाइट है और बहुत अच्छी साइज है। तो मेरा भी सभी किसान भाइयों से निवेदन है कि एक बार अपनी फसल में Somnath crop care private limited के सोमनाथ किसान समृद्धि किट का उपयोग ज़रूर करें और अपनी फसल की गुणवत्ता को बढ़ाएं और अच्छा उत्पादन लें। धन्यवाद। जय सोमनाथ।